हेलो फ्रेंड्स, अस्सलाम वालेकुम। आज हम आपके साथ शेयर करेंगे एक यूनिक स्टाइल में आलू के पकोड़े की recipe. तो ये बहुत ज़्यादा कुरकुरे और क्रिस्पी बनेंगे, एक बार आप ज़रूर बनाइएगा। तो यहाँ पर हमने तीन बड़े साइज़ के आलू लिए हैं। आलू को हमने छील कर अच्छी तरह से वॉश कर लिया है। तो इनको हम ग्रेट करेंगे। तो यहाँ पर हमने एक ग्रेटर लिया है, देखिए इस तरह से ग्रेटर ले लिया है। और जो ग्रेटर की बारीक वाली साइड होती है, वहाँ से हमें आलू को ग्रेट करना है। तो आलू को हम ले लेते हैं ग्रेट करने के लिए। तो आलू की लंबाई वाला साइज़ जो होता है, लंबा वाला भाग, वहाँ से हम आलू को ग्रेट करेंगे। तो देखिए यहाँ पर हमने आलू को अच्छी तरह से ग्रेट कर लिया है और जिसका पानी, एक्स्ट्रा पानी जो है हम उसको निचोड़ देना है, यानी निकाल देना है सारा पानी। देखिए अच्छी ज़्यादा क्वांटिटी में इसका पानी एक्स्ट्रा हो गया है तो सारा पानी हम निकाल देते हैं यहाँ पर। तो हमने इसका पानी अच्छी तरह से निचोड़ दिया है और इसको हम 10 मिनट के लिए पानी में डिप कर कर रखेंगे, जिससे इसका एक्स्ट्रा स्टार्च जो है वो ख़त्म हो जाएगा। तो यहाँ पर हम 10 मिनट के लिए आलू को भिगो कर रख देते हैं पानी में और 10 मिनट बाद हम इसका पानी निचोड़ कर निकल ले लेते हैं। तो देखिए यहाँ पर 10 मिनट हो गए अंदर, हमने इसका सारा पानी निकाल दिया है और ये बिल्कुल भी पानी नहीं है इसमें। तो इसमें मसाले ऐड कर लेते हैं। तो यहाँ पर हम हाफ़ टी स्पून अजवाइन ऐड करेंगे, हाफ़ टी स्पून ज़ीरा ऐड करेंगे और नमक ऐड करेंगे हम टेस्ट के अकॉर्डिंग ऐड। और यहाँ पर हमने चार मिर्च को बारीक चॉप कर कर रख लिया था, हरी मिर्च ऐड कर देते हैं। और यहाँ पर हमने थोड़ा हरा धनिया बारीक काट कर रख लिया था, हरा धनिया भी ऐड कर देते हैं। और यहाँ पर हम इसमें चार चम्मच कॉर्न फ्लोर ऐड करेंगे। तो यहाँ पर हमने चार चम्मच कॉर्न फ्लोर ले लिया है और इसको अच्छी तरह से मिक्स कर लेते हैं। इसमें पानी की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं लगेगी। तो देखिए अच्छी तरह इसको मिला देते हैं। अगर आपको लगे कि इसका बैटर थोड़ा पतला हो रहा है तो एक चम्मच कॉर्न फ्लोर और ऐड कर दीजिएगा, नहीं तो इतने में ही बहुत अच्छी तरह से सेट हो जाएगा। तो देखिए हमारा बैटर बहुत अच्छी तरह से बनकर तैयार हो गया है। तो इसका हम पकौड़े के तैयार कर लेते हैं। तो देखिए इस तरह से हमने हाथ में बैटर ले लिया है और इसकी एक गोल लोई बना लेनी है और इस तरह से हल्का सा इसको प्रेस करना है। देखिए इसी तरह से हमें पकौड़े तैयार कर लेने हैं। तो देखिए फ्रेंड्स, इस तरह से हमने पकौड़े बना लिए हैं। सारे पकौड़े हमें इसी तरह से तैयार कर लेने हैं। तो यहाँ पर हमने पहले ही सारे पकौड़े बना कर रख लिए थे। तो इसी तरह से हमें जो बैटर बचा रह गए थे उसके भी हम पकौड़े बना लेते हैं।
तो यहाँ पर फ्रेंड्स देखिए हमारे सारे पकौड़े बनकर तैयार हो गए हैं। अब हम इनको डीप फ्राई कर लेते हैं। ये बहुत ही ज़्यादा क्रिस्पी बनेंगे और कुरकुरे, बहुत ही ज़्यादा मज़ा आएगा इनको खाने में। एक बार आप ज़रूर बनाइएगा। अगर घर पर गेस्ट वगैरह आ जाए तो उनके सामने भी आप सर्व कर सकते हैं। तो यहाँ पर हमारा ऑयल गर्म हो गया है, इसमें हम पकौड़े ऐड कर देते हैं। और गैस का फ्लेम हमें मीडियम रखना है, बिल्कुल मीडियम फ्लेम पर ही बहुत अच्छी तरह से क्रिस्पी और कुरकुरे बन जाएँगे। हाई फ्लेम पर नहीं बनाना इनको। तो देखिए एक साइड से बहुत अच्छी तरह से फ्राई हो गए हैं। अब हम इसकी साइड चेंज कर देते हैं। बहुत अच्छा सा गोल्डन कलर आ गया है इनके ऊपर। तो देखिए फ्रेंड्स, हमने पलट दिए हैं और हमारे पकौड़े बनकर तैयार हो गए हैं। बहुत ही ज़्यादा क्रिस्पी और कुरकुरे बने हैं। एक बार आप ज़रूर बनाइएगा। अगर आपको recipe पसंद आ रही है तो प्लीज़ चैनल को आप सब्सक्राइब कर दीजिएगा, लाइक कीजिए और शेयर कीजिए अपने फैमिली फ्रेंड्स के साथ। और एक बार आप ये यूनिक पकौड़े बनाकर ज़रूर ट्राई कीजिए, बहुत ही ज़्यादा मज़ा आएगा।